डेरा सच्चा सौदा प्रमुख बाबा राम रहीम सिंह इंसान दो महिलाओं के साथ जबरदस्ती करने के आरोपों को लेकर 2002 से ही सुर्खियों में थे और उसे पिछले साल ही इन आरोपों के लिए 20 साल की सजा सुनाई गई थी। हालांकि आरोप लगने के बाद सजा की सुनवाई होने तक राम रहीम लगभग 15 वर्षों पर बाहर घूमता रहा था। लेकिन हाल ही में एक महिला जो कि पेशे से जर्नलिस्ट है ने खुलासा किया था कि उसने राम रहीम के साथ डेरे में 13 दिन गुजारे थे और इस दौरान उसने जो भी चीजें वहां देखी उसके बारे में बताया। महिला जर्नलिस्ट ने बताया कि जब वह शुरू ने डेरे में रहने के लिए गई तब उसे लगा कि वह बहुत भाग्यशाली है जिसे बाबा से मिलने का मौका मिला है। राम रहीम का डेरा लगभग 100 एकड़ में बना हुआ था जिसके बीच में कांच से बनी हुई इमारत थी जहां राम रहीम रहता था। इस इमारत को बाबा की गुफा कहा जाता है। यहाँ बाबा अपने शिष्यों के साथ रहता था। इस जगह पर प्रवेश के लिए कई लेकिन बाहर जाने के लिए केवल एक दरवाजा था। इस इमारत में कमरों, गलियों और बाकी सभी जगह सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे। डेरे के गेस्ट रूम में लोगों की अच्छी आवभगत की जाती थी और वहां डिनर सिर्फ रात के 10 बजे तक मिलता था। सुबह बाबा के साथ 209 महिलाएं थीं जो कि उसके खाने पीने और दूसरी जरूरतों का ध्यान रखती थी। इस इमारत में एक बड़ा कमरा था जहां पर उनके पास कई हॉटलाइन हैं जिनसे वह अन्य देशों से जुड़ता था। वहीं एक ऐसा कमरा भी था जहां वह अपने शिष्यों को केवल छह मिनट के लिए ज्ञान देता था। डेरे के अंदर ही दो पेट्रोल पंप भी थे और डेरे के अंदर ही सब्जियां भी उगाई जाती थी। डेरे में बड़ी वॉशिंग मशीनें भी थी जो एक बार में दस हजार कपड़े धो सकती थी। डेरे के अंदर एक कंट्रोल रूम भी बना हुआ था जहां से सेवादार डेरे में होने वाली गतिविधियों पर नजर।